स्टूडेंट्स आज हम देखेंगे एफबीडी बनाना आपका। तो कुछ इस तरीके से आपका है कि horizontal motion आप लोगों का, इसका ऐसे horizontal motion करेगा आप लोगों का of a block connected with a light and extensible string passing over a pulley ठीक हो गया। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों का तो एक ब्लॉक है जिसको आपने एक प्लेटफॉर्म में रखा है आप लोगों का, एकदम स्मूथ है प्लेटफॉर्म, फ्रिक्शन बिल्कुल नहीं है इसमें। एंड इसका जो इस, इसको हमने एक तागे से बाँध रखा है, जो तागा है ये इनएक्सटेंसिबल है आप लोगों का, ठीक है। एंड इसका जो दूसरा एंड है ये पुली से पास हो रहा है और इसका जो दूसरा एंड है वो एक ऑब्जेक्ट से एक दूसरे मास एम वन से आपका जुड़ रखा है आपका, जो एयर में सस्पेंड कर रहा है आपका। तो इस केस में होगा क्या ना आपका, क्योंकि ये एकदम स्मूथ आपका सरफेस में प्लेस्ड है, तो और ये वाला ऑब्जेक्ट क्या है आपका, इसका जो वेट होगा वो इसको नीचे को पुल आउट करेगा, इस वजह से ये पूरा सिस्टम आपका इधर को जाना स्टार्ट कर देगा, ऐसे मोशन करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है, एक तरफ को शिफ्ट होना। अब ये जिस एसेलरेशन से नीचे को जा रहा होगा, जिस स्पीड जो जिस रेट से इसकी स्पीड बढ़ी होगी उसी रेट से इसकी भी स्पीड बढ़ेगी आपका, दोनों सेम रेट से जाएंगे। तो मतलब इसका एसेलरेशन अगर ए होगा तो इसका भी एसेलरेशन आपका सेम चीज ए ही होगा आप लोगों का। तो आप सीधे बनाते हैं हम एफबीडी। तो सबसे पहले आता है कि एफबीडी ऑफ एम वन, ठीक है, तो एम वन की एफबीडी बनाते हैं। तो एम वन की एफ डी, एफ बी डी बनाने के लिए मैं एक बार ये डायग्राम बना देता हूँ एम वन वाला, वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है आपका, ठीक है। तो सबसे पहले इसका वेट इसको नीचे को पुल आउट करेगा एंड दैट वेट इज आपका एम वन इंटू जी, ठीक हो गया। नाउ जब ये वेट आपका इसका नीचे को पुल आउट करेगा तो ये जो तार है आपका, जो ये तागा लगा हुआ है, इसमें एक टेंशन काम करेगा, टेंशन जो होगा आपका ऊपर को, तो ये दोनों चीजें, और ये दोनों चीजें तो हो गई आप लोगों का। तो यहाँ पर से अब देखो जो सिस्टम है वो कहाँ को कोलैप्स कर रहा है, वो नीचे को जाएगा आपका। तो ओवरऑल किस एसेलरेशन से जाएगा, ए एसेलरेशन जा रहा है तो कितना फोर्स काम कर रहा होगा उसमें, एम वन इंटू ए। तो एफ बी डी बनाओगे तो यहाँ देखना, यहाँ पर दो फोर्सेस काम कर रहे थे, एक एम वन जी एक टी। एम वन जी नीचे को था और टी ऊपर को था आप लोगों का, दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट। और फाइनली जो ऑब्जेक्ट है वो नीचे को जा रहा है, इसका मतलब है कि एम वन जी ग्रेटर होता होगा, एम वन जी बड़ा होता होगा, उसमें से जब हम टी को घटा देंगे तो ये आएगा आपका ओवरऑल आपका एम वन ए। तो this is the equation number one. तो ये पहले ऑब्जेक्ट की आपकी एफ बी डी बन गई है। अब आते हैं आपका F B D of M two. तो एम टू की एफ बी डी बनाते हैं आपका। तो एम टू के लिए देखना इसका जो वेट होगा वो इसको नीचे को पुल आउट करेगा, और वेट देखो ये जो ऑब्जेक्ट है नीचे को नहीं जा रहा है, ये ऑब्जेक्ट इधर को मूव करेगा आपका, ये उस साइड को मूव करने वाला, तो मतलब वेट इसमें रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा आप लोग का, स्लाइड करते टाइम हमारा वेट रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है आप लोग का। तो ओवरऑल यहाँ पर क्या होगा ना आपका, दो चीज़ें होंगी आप लोग, एक तो तार में आपका टेंशन काम कर रहा होगा ये वाला, यही टेंशन जो है ना आपका, ये जो आपका टेंशन आपको मिल रहा है, यही टेंशन आपके किसके बराबर होगा आपका, इसमें जो आपका इसका फाइनल एसेलरेशन है, मतलब एम टू ए, मतलब इसको जो एसेलरेशन मिलेगा वो इसी टेंशन की वजह से मिलेगा, इसके वेट की वजह से नहीं मिलेगा, इसकी किसकी वजह से मिलेगा, बस इसके टेंशन। तो tension is equal to M two A, that is equation number two आप लोगों का। इन दोनों इक्वेशंस को जब हम सॉल्व आउट करेंगे तो आपकी चीजें आ जाएंगी, जैसे इक्वेशन वन प्लस टू करो आप लोग, तो एक और दो को जब आप जोड़ोगे तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा, ये ऐसा कुछ आ जाएगा। फिर M one G is equal to M one A plus M two A. यहाँ से एसेलरेशन की वैल्यू ए की वैल्यू आ जाएगी M one up M one G upon M one plus M two. तो ये आ गया आपका एसेलरेशन की वैल्यू। ऐसे ही इस एसेलरेशन की वैल्यू यहाँ पर प्लेस कर दोगे तो टेंशन की वैल्यू आ जाएगी आपका एम वन यहाँ पहले से था एंड एम टू से मल्टीप्लाई तो M two G upon M one plus M two. तो ये दोनों चीज़ें तो आ गई। अब तीसरी चीज़ है पुली के लिए भी एफ बी डी बना देते हैं आपका, तो F B D for pulley, ठीक है, F B D for of pulley. तो अगर मैं पुली की बात करूँ तो पुली देखने में कुछ इस तरीके से लग रही है, ठीक है। अब यहाँ से समझना आप लोगों का, एक यहाँ से टेंशन काम करेगा टी, एक टेंशन यहाँ को काम कर रहा है टी, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है आप लोगों का, और ये सिस्टम आपका इस साइड को कोलैप्स नहीं कर रहा है। इसका मतलब है देखो दो फोर्सेज जब ऐसे खींचते हैं ना किसी को तो वो सिस्टम आपका इधर को कोलैप्स करता है, और अगर ये सिस्टम इधर को कोलैप्स नहीं कर रहा है तो इसका मतलब है कि एक फोर्स आपका इधर को काम करेगा, ये होगा आपका टोटल रिएक्शन फोर्स आर, ठीक है। इस रिएक्शन फोर्स की वजह से ही ये जो पुली है ये इधर ही पर बने रहेगी आपका, वो अंदर को नहीं आपका जाएगी आप लोगों को। जो ये मैंने पुली बना रखी है ये इधर ही पर फिक्स्ड है आप लोगों का, तो इसका मतलब है कि रिएक्शन फोर्स उसको ऊपर को मिल रहा है आपका। नाउ ये जो रिएक्शन फोर्स होगा ये कितना होगा फिर आप लोगों का, ये कितना होगा आप लोगों का, ये निकालेंगे हम वेक्टर एडिशन वाले फॉर्मूले से, क्योंकि टी और टी को मुझे जोड़ना है और इसको जोड़ के मेरा आर आने वाला है आपका। तो इन दोनों के बीच का एंगल कितना है आपका 90 डिग्री एंड 90 डिग्री मतलब थीटा इज इक्वल टू आपका हो गया 90 डिग्री। और हमने वेक्टर एडिशन वाला रूल देखा था आपका कि आर इज इक्वल टू होता था आपका रिजल्टेंट इज इक्वल टू होता था आपका A square plus B square plus two A B cos theta, that is the formula आपका। तो वो फॉर्मूला आप यहाँ अप्लाई करोगे तो यहाँ से आ जाएगा आपके पास R is equal to under root T square plus T square plus two T square A B भी दोनों टी हैं आप लोगों का, and cos 90, cos 90 is आपका जीरो, तो ये हो जाएगा आपका T square plus T square या टू टी स्क्वायर या फिर टी बारह आ गया तो अंडर रूट टू, तो दैट वाज आपका ओवरऑल ये, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आपका एफ बी डीज आपकी बना दी हमने horizontal motion of a block की, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो like share and subscribe. Thanks for watching.